हेलो बच्चों मैं कीबोर्ट के कुछ कीज पैटन को एकस्प्लेन करने के लिए ये वीडियो बना रहा हूं जो छोटे बच्चों के लिए हेलफुल है और इसलिए मैंने यामाहा यहां पर आध्यान देंगे टू ब्लैक प्री ब्लैक मैंने पहले भी एकस्प्लेंड किया है तू ब्लैक के ठीक नीचे फर्सट वन फर्स्ट ब्लैक है उसके ठीक नीचे यह वाइट वन काउंट होता है आज की क्लास में हम म्यूजिक के जो एलफाबेट्स हैं वो सी से स्टार्ट होते हैं सो दिस वन सी डी ए आप सभी छोटे बच्चों को सबसे पहले यह थ्री एलफाबेट्स की प्रैक्टिस करनी है सी डी ए सी डी ए सी डी ए सी पर थम्भों का डी इंडेक्स फिंगर ए मिदल फिंगर थम् इंडेक्स मिदल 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 यह एक मेंटीनियु करेंगे तो फिंगर में एक फ्लोव आता है इसको धीरे-धीरे तेज करते रहेंगे सबसे पहले This Middle तुम इंडेक्स मिडल तुम इंडेक्स मिडल फिर एल्फबेट सी डी ए सी डी ए सी डी ए सी डी ए कुछ इस तरह से होगा फिर उसके बाद धीरे धीरे स्पीड तेज करेंगे कुछ इस तरह से हमें ट्री फिंगर एक्सराइज को कम्प्लीट करना है थम इंडेक्स मिडल उसके बाद ए के बाद एक का पार्ट आता है उसमें वापस थम को लेंगे हम ए फ्जिए ए ब्व फ्जी ए ब्व तरह से ब्व थम इंडेक्स मिडल रिंग और लास्ट में लिटल भी आता है जो आपस सी हो जाता है आप सी डी इफ के लिए इफ जी एबी अवजी के लिए तो कुछ इस तरह से हम प्रैक्टिस करेंगे और इसके आगे जब हम इन सभी सेवन म्यूजिकल नूट्स को कंटीनिवेशन में एक्सरसाइज करते हैं तो फिंगर क्रॉस एक सेक्षन आता है पर एक्जाम्पल आपने थम इंडेक्स मेडल किया उसके बाद आपको फिर ये पीछे से कि थम को क्रॉस करके यहां लाना है और यहां लाके सारी उंगलियों को वापस ऐसे जमाना कि अभी मैं आपको प्रॉपर विजिबल हो इसलिए मैं ऐसे उठाके दिखा रहा हूं लेकिन ऐसा होता नहीं है कुछ इस तरह होता है सी टी एफ सी टी एफ यह पीछे से जारी लेकिन धान्ट्यू